कहानी में आनंद भी आता है और सीख भी मिल जाती है दोस्तों जिस तरह मैं महात्मा बुद्ध की कहानियों से मोटिवेशन पहलाता हूँ उसी तरह आपका सब्सक्राइब करना मुझे मोटिवेशन देता है तो इस चैनल को अभी सब्सक्राइब जरूर कर लें तो चलिए कहाने शुरू करते हैं एक बार महात्मा बुद्ध अपने सिश्यों के साथ कहीं जा रहे थे उन्होंने रास्ते में एक व्रिद आदमी को देखा वो काफी दुखी प्रतित हो रहा था कभी वो जोर जोर से हसने लगता तो कभी जोर जोर से रोने लगता ऐसा लगता था जैसे ये कोई पागल है बुद्ध उस आदमी के पास गए वो आदमी बुद्ध को देखते ही उनके चरणों में गिर गया और बोला आज तक मैं आपकी हर बात को नकारता था कभी आप पर विश्वास नहीं किया मुझे माफ कर दें आप सही थे मुझे आज ये समझ में आ गया है कि आप जो भी कहते थे वो सब सत्य निकला बुद्ध ने उसके आशूं पोचे और उसे भोजन खाने के लिए दे दिया वो वैक्ति बेहत भूखा था वो खाना लेकर खाने लगा वो एक निवाला खाता और रोने लगता ये सब बुद्ध के सिश्य देख रहे थे उन्होंने बुद्ध से पूछा कि इनको क्या हुआ है क्या इनका मानसिक संतुलन बिगड़ गया है बुद्ध कहते हैं इन्हें ज्ञान की फ्राप्ते हुई है जाओ उनसे ज्ञान लो शिश्य उनके पास जाते हैं और कहते हैं बाबा आपको क्या हुआ है क्या आप हमें बताएंगे बुद्ध आदमी ने कहा कुछ साल पहले मैं महात्मा बुद्ध से मिला था उनके उब्देश सुने थे लेकिन मुझे वो बेकार लगते थे मुझे लगता था वो किसी काम के ही नहीं है जीवन जीने के लिए उनके उब्देश जरूरी नहीं है मैंने हमेशा उनका विरोध किया यहां तक कि उनके खिलाफ शडय अंत्र तगरचा ताकि लोग उनके भैकावे में ना है मुझे याद है बुद्ध ने कहा था कभी भी धनका गलत उप्योग नहीं करना चाहिए नशा नहीं करना चाहिए जूट नहीं बोलना चाहिए लेकिन मैं यही तो करता था और उसी में मेरे को आनन लाता था पैसे उड़ाना, मदिरापान करना यही सब मैं करता था जबकि मुझे मालूम था बुद्ध ने इन सब के लिए मना किया है और मैं देखता भी था जो लोग बुद्ध के कहे अनुसार चलते थे बेशक उनके पास चाहे धन ना हो लेकिन वो फिर भी आनंद में रहते थे और यही सोच कर आज मैं रो रहा हूं कि काश, काश मैंने बुद्ध की बात सुनी होती यही सोच मैं हस भी रहा हूं कि मेरी तरह बाकी सब भी ये बातें बुड़ापे में समझ पाते हैं और बाद में पच्ताते हैं कि शायद वो पहले इन बातों को समझ पाते मुझे याद है बुद्ध ने कहा था जैसे हमारे विचार होते हैं वैसे ही हम बन जाते हैं शिश्यों ने कहा आपके पास इतना ग्यान है क्या आप हमारे साथ उसे साजा करेंगे ताकि हम भी ग्यान ले सकें जीवन को सही तरीके से जी सकें बृदाद में ने कहा मात्मा बुद्ध के सिश्चे हैं आप सब बुद्ध के समान जीवन की गहराईयों को कोई नहीं जानता जितने सही से वे आपको बता सकते हैं कोई और नहीं बताएगा लेकिन फिर भी मैंने जो समझा है आपको जरूर बताऊंगा उसके बाद उसने कहना सुरू किया हम बचपन से ही देखते आ रहे हैं कि जीवन एक रेस की तरह है हम सब उसमें भागते रहते हैं जब हम छोटे होते हैं तो सोचते हैं कि हमारे पास हर खिलोना हो जो किसी दूसरे पर ना हो मेरी माँ बहुत सक्त थी वो हमेशा मुझे डाटती रहती लेकिन मैं आजादी चाहता था वो ना मिलने पर मैं सोचता था कि काश मैं मर जाओं तो ही अच्छा हो उसके बाद मैं सोचता कि जब मैं बढ़ा हो जाओंगा तो उसके बाद मुझे सारी चीजें और मेरी आजादी भी मिल जाएगी और मैं अपने हिसाब से जियूँगा उसके बाद जब मैं बढ़ा हुआ तो ये सब बातें बैर्थ लगने लगी लेकिन दोड अभी भी जारी थी मैं अपने मित्रों से अधिक धन कमाना चाहता था ताकि हर चीज खुद के लिए अच्छी तरह कर सकूँ अच्छे कपड़े पहन सकूँ अच्छा घर बना सकूँ उन्हें दिखा सकूँ कि मैं उनसे अधिक होनरमंदाद में हूँ उसके लिए मैंने शडियंतर रचे जूट बोला दोखा दिया लेकिन ये सब करते हुए मुझे ऐसास ही नहीं हुआ कि मैं कुछ गलत कर रहा हूँ कुछ समय बाद मेरे माता पिता ने मेरा विवा कर दिया जो लड़की मेरे जीवन में आई वो बहुत सुन्दर थी और उसकी हर बात मुझे अच्छी लगती थी मेरा वो हर चीज में साथ देते थी लेकिन बहुत समय बीदने के बाद भी मेरी कोई संतान नहीं हुई मैं अपने मित्रों का बच्चा देखकर उनसे इर्शा करता कि मेरे बुड़ाबे की लाठी कौन बनेगा कुछ समय बाद वो दिन भी आ गया जब मेरा एक पुत्र हुआ और मुझे बहुत कुशी हुई लेकिन कुछ समय बाद मुझे ये लगा कि काश काश मेरा एक बेटा और होता तो मेरे दोनों कंदे मजबूत होते और इश्वर ने मेरे बाद सुन ली मुझे एक और पुत्र हुआ सब अच्छा चल रहा था मेरा व्यापार भी आगे बढ़ रहा था मेरी पतनी ने मुझे कहा कि ये सब तुम्हारी मेहनत का नतीजा है जो तुम इतने सफल हुए तुम्हारे माता पिता ने तो कुछ नहीं किया और वैसे भी उनकी उम्र हो गई है उन्हें तीर थी आत्रा पर चले जाना चाहिए मुझे उसकी कही हर बात सही लगती थी जब मैंने पिता से इस बारे में कहा तो उन्होंने ये कहकर मना कर दिया कि मुझे ये बात पसंद नहीं आई और उसके बाद से मुझे मेरे पिता की कही हर बात गलत लगने लगी वो मुझे वैपार में भी स्वतंतर निर्णे नहीं लेने देते थे मुझे अब आज़ाद ही चाहिए थी और इश्वर ने मेरे बात सुन ली मेरे पिता की तबियत अचानक खराब हो गई वैद ने जवाब दिया कि जिससे भी मिलाना है मिला लो अब ज्यादा समय नहीं बचा है इनके पास मुझे ये सुनकर दुखी होना चाहिए था लेकिन मैं तो खूशो रहा था ले गए तो मेरी पत्नी ने कहा कि सबसे तो ये मिल ली अब मरते क्यों नहीं है मुझे मेरी पत्नी की हर बात सही लगती थी कि वो हमेशा सही कहती है अगले दिन जब मैं पिता के कमरे में गया तो देखा उनकी मृत्य हो गई है मेरी माँ वहाँ बैठे अकेली रो रही थी उन्हें देख कर मुझे रोना आ गया और मैंने तब सोचा कि मैं अपने पिता की अंतिम्यात्रा बेहद भव्वे निकालू महता कि सब को पता चले कि मैं उनसे कितना प्यार करता था और मैंने वही किया पिता की अंतिम्यात्रा बेहद अच्छे निकाली सभी लोग उसकी प्रशंचा कर रहे थे मैं मन ही मन बेहद खुश हुआ लेकिन चेरे पर दुख के भाव दिखाने पड़ रहे थे अब मैं आजाद था हर चीज अपने हिसाब से कर रहा था मुझे में अधिक धन कमाने की इच्छा जाग गई थी मैं बेहद धन कमाने की होड में चल दिया और कमाया भी मैं अपने घर का सबसे अमीर आद्मी बन गया देरे देरे समय भी था मेरे दोनों बेटों के शादी हुई और मैं बुड़ापे की तरफ बढ़ने लगा लेकिन दोर अभी भी बाकी थी मैंने अपने दोनों पुत्रों का विवा बड़े वयापारियों की बेटियों से कर दिया ताकि मुझे वयापार में और ज्यादा लाब हो सके देरे देरे उम्र बढ़ती चली गई और बुड़ापा आता रहा एक दिन मेरी पतनी भी मुझे छोड़ कर चली गई और तब मुझे पहली बार अकेले बन का हैसास हुआ तब मैंने बुद्ध के बारे में सुना और मैं उनके उपदेश सुनने के लिए उनके आश्रम चला गया लेकिन बुद्ध के विचार मेरे विचारों से अलग थे मैं उनसे सहमत नहीं हुआ मेरे तरह वहाँ और भी लोग थे जो बुद्ध के विचार से सहमत नहीं थे मुझे वे लोग मेरे सुबचिंदक लगे और मैंने बुद्ध की बात नहीं सुनी दीरे दीरे समय बीता गया और मेरी तबियत खराब होने लगी और मैंने बिश्तर पकड़ लिया मैंने बड़े से बड़े वैद को दिखाया लेकिन कोई फाइदा नहीं हुआ एक दिन मेरा बड़ा बेटा मेरे पास आया और बोला पिता जी अब आपसे काम नहीं होगा वयापार अब मुझ पर छोड़ दीजी और छोटे भाई की भी चिंता मत करें मैं उसे भी संभाल लूँगा आप सारा वयापार मेरे नाम कर दीजी मैंने अपने पुत्तर से कहा अभी मैं मरने वाला नहीं हूँ बस बीमार हुआ हूँ मैं ठीक हो जाओंगा उसके बाद मेरा दूसरा बेटा आया उसने कहा पिता जी बड़ा भाई नशा करता है आप तो जानते ही हैं आप सब मेरे नाम कर दें मैं आपकी तरह ही इसे आगे लेकर जाओंगा मैंने अपने दूसरे बेटे से भी यही कहा कि मैं अभी मरने वाला नहीं हूँ बस बीमार हुआ हूँ मैं ठीक हो जाओंगा अभी तो मुझे और जीना है लेकिन इस बार ईश्वर ने मेरी बात नहीं सुनी और वैद ने मेरे पुत्रों से कहा कि जिस से मिलाना है मिला दो समय बेहद कम है ये सुनकर मेरी दोनों बहुएं रोने लगी मेरे बेटों ने सभी रिष्टेदारों को बुला दिया सब मुझे मिलने आते और कहते कि आपके बिना अब सब अकेले कैसे चलेगा मैं अभी जीवित था लेकिन मुझे ऐसा लग रहा था जैसे सब मुझे अभी से मरा हुआ मान रहे है उस दिन मुझे मेरे पिता की बेबसी का ऐसास हुआ और सोचा ये जीवित में ही क्यों मुझे मार रहे हैं और सब कितने स्वारती हैं, अब तो मेरे बेटे भी भटवारे के लिए मेरे आगे लड़ रहे हैं और उनकी पत्नियां उनका साथ दे रहे हैं, कि मेरा धन कमाना किस काम आया, जो मुझे ठीक ही नहीं कर सका, मैंने बेकार में पूरा जीवन इस धन के पीछे बरबाद कर दिय हर गलत काम किया, नशा किया, शडियन तर रचा, लेकिन सब बेकार गया, मैंने ये सब क्यों किया, काश मुझे ये बात, पहले समझा गई होती, कि ये सब एक दिन यहीं रह जाना है, इससे अच्छा होता मैं कोई नेक काम करता जिससे लोग मुझे याद रखते, काश ये बात मुझे पहले पता चल कही होती, जब मेरे पिता विस्तर पर थे, तब शायद मैं कुछ अच्छा कर पाता, जीवन को नई दिशा दे सकता, मैंने दोनों बेटों को बुलाया और पूछा, मेरी अंतिम्यात्रा कैसे निकालोगे, कि आप मेरे नाम सब जायदाद कर दे, म कुछ भी अब मेरा नहीं है, अब सब कुछ छोड़ कर जाना होगा, मेरत्यू मेरे सामने है, मैं सब को समशान ले गया, मेरी माता, पिता, पतनी, लेकिन कभी ये नहीं सोचा, कि एक दिन मैं भी यहाँँगा, मैंने अपना पूरा जीवन कामियाबी से निकाला लेकिन, अचपन से लेकर अब तक बस दोड़ा चला जा रहा हूं, किस चीज में आज तक पुल जा रहा, पता ही नहीं चला, और जब आखरी समय पर सब बातें समझ में आई, तो बहुत देर हो जुकी थी, ये बातें कहकर बुजूर्ग चुप हो गया, और महात्मा बुद्ध के प लेकिन ज्यानता का एक शन भी काफी होता है, तुम्हारे पास अभी जो भी समय बचा है, वो ज्यान से पूर्ण है, अब जो भी तुम्हें मिले सांसे या फिर मोत उसे स्वीकार करो, पर तुमान पर केंद्रित हो जाओ, जो भी तुम्हें मिले उसे खुशी से स्वीकार कर जितना रहस्य जीवन में हैं, उससे ज्यादा रहस्य मोत में हैं, जो खुशी जीवन दे सकता है, उससे भी बड़ी खुशी मोत दे सकती है, केवल पूर्ण रूप से देखना, एक एक शन देखना, दुख मत करना, भूतकाल को भूल जाओ, भूश्य के चिंता मत करो, जो यही ग्यान तुम्हारी सहायता करेगा, दोस्तों अगर यह कहानी आपको अच्छी लगी, तो इसे अपने मित्रों, उस्तेदारों और प्रिय जनों के साथ साजा जरूर करें, और इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, और नोटिफिकेशन बैल को प्रेस कर लें, ताकि हम जब भी कोई कहानी डालें, तो आपको तुरंद पता चल जाए, तो मिलते हैं अगली कहानी में तब तक के लिए अपना खयाल रखें।